Hello everyone, welcome you all at Achievers Online Classes and this is Priya, your commerce teacher. HTET PGT level 3 commerce का जो कोर्स है हम स्टार्ट करते हैं इसको अब। और आपको इस कोर्स को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मुझे आपके साथ में डिस्कस करनी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, before we start our course let's discuss some important things. Starting में ही मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ कि अपनी प्रिपरेशन के दौरान इन चीज़ों को अपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो let's start with my introduction. My name is Priya, as you know, and I'm your faculty of commerce subjects. My qualification is 4 times NET, HTET and HPSC screening exam. I qualified HTET and HPSC screening exam. I qualified in my first attempt and NET in my second attempt. Okay? तो देखिए, दो चीज़ें मुझे फेस हुई मेरे एग्ज़ाम्स के टाइम पे, वो आपके साथ में एक्सपीरियंस शेयर करूँगी और जो चीज़ें मैंने सीखी हैं वो भी आपके साथ में शेयर करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। जैसे ही आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करते हैं, उसके साथ जो आप चीज़, जो जोश, जो स्टार्टिंग में आपका मोटिवेशन लेवल है, वही same motivation level till exam तक आपका होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक डायलॉग है फिल्म का, how was the जोश, तो ये आपका हमेशा हाई रहना चाहिए, ओके। यहाँ पर नेक्स्ट देखिए, कुछ चीज़ें मुझे डिस्कस करनी है, 5-6 पॉइंट, ज़्यादा टाइम इसमें हम वेस्ट नहीं करेंगे, प्लीज़ लिसन, इसको आप पूरा सुनिएगा। तो यहाँ पर देखो, जितना कंटेंट मैं आपको कराऊंगी, एक लेना, जितना कंटेंट आपको कराऊंगी मैं उतना मोर देन सफिशिएंट है, क्योंकि मैंने वो सब कुछ पढ़ के मेरे एग्जाम्स क्वालिफाई किए हैं, तो मुझे पता है कि कितना आपको क्रैक करना है, ठीक है। क्योंकि कॉमर्स का जो सिलेबस है आपका बहुत ब्रॉड है और उसमें करंट अफेयर, डेली चेंजेस जो आते रहते हैं वो भी आते रहते हैं, तो आप जितना चाहो, ऐसे तो सिलेबस आपका कितने भी महीनों में ख़त्म नहीं होगा कॉमर्स का, लेकिन किसी भी एग्ज़ाम की हम प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपका जो सिलेबस वीडियो भी मैंने डिस्कस की हुई है, डिज़ाइन की, आपने देखी होगी वो, तो वो जो कंटेंट है और जो मैं कराऊंगी हर एक टॉपिक में वो मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है। ये बात मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि अगर आपने जितना मैंने कराया वो अच्छे से कर लिया, then you easily crack your exam. Second cheese, आपको फोकस करना है रिवीजन पर, जितना करा दिया जाए उससे रिलेटेड रिवीजन पर, ना कि आपको फोकस करना है बार बार किस चीज़ पर कि अलग अलग हम कंटेंट को पढ़ लें। इसका मेन जो हार्म है वो आपको ही होगा, क्योंकि यूपीएससी तक के एग्ज़ाम में ये माना जाता है कि एक कंटेंट अगर हमारे पास है उसी को ही हम बार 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 रिवाइज करते हैं तो उस कंटेंट को पढ़कर आप हाईएस्ट मार्क्स स्कोर कर सकते हो, बजाय कि जब आप एक बुक से करते हो, दूसरी से करते हो, तीसरी से करते हो। ठीक है। सेकंड चीज़, एवरीथिंग क्वेश्चंस, ठीक है, क्वेश्चंस, नोट्स, सब चीज़ें आपको खुद से अपनी बनानी है। क्वेश्चंस मैं हर एक यूनिट के बाद डिस्कस करूंगी, आपको क्वेश्चंस की बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। जैसे ही हमारी एक यूनिट होती है, क्योंकि हम लास्ट में डिस्कस नहीं करेंगे, कई बार क्या होता है लास्ट में डिस्कस करते हैं, इसका नुकसान ये होता है कि जो यूनिट हमने कर ली उसके बाद जब हम लास्ट में कोर्स ख़त्म होने को आता है तब हम डिस्कस करते हैं, तो आप उस यूनिट को भूल जाते हो, कुछ बच्चे कंसेप्ट को लूज़ कर जाते हैं। तो जब भी हम क्या करेंगे, साथ साथ यूनिट के हर एक क्वेश्चंस जो यूनिट से रिलेटेड हैं, प्रीवियस ईयर को आए हुए हैं, उन सभी को डिस्कस करेंगे। नोट्स आपके अपने डेली बनाने हैं। नोट्स का फ़ायदा ये है कि एक तो आप अपनी राइटिंग में लिखोगे तो आपको समझ में आएगा, दूसरा आप जितना क्रिस्पी चाहो, जिस टाइप से चाहो वैसा राइट कर सकते हो। थर्ड चीज़, आपकी रिवीजन हो जाएगी नोट्स बनाते हुए। एंड फोर्थ, ये आपको फ्यूचर में काम आएंगे। अब देखिए लास्ट फोर्थ पॉइंट नेक्स्ट कि आपको क्या करूँगी मैं, जैसे ही हमारा पूरा कोर्स हो जाएगा तो पीडीएफ या गूगल फॉर्म जो कि खुद मैं क्वेश्चंस डिज़ाइन करूँगी वो क्विज आपको दिए जाएंगे फॉर your practice, ठीक है, लास्ट में, और उसमें से ये देखा जाएगा कि आप कितने मार्क्स स्कोर करते हो, ये आपका लेवल भी बताएगा। फिफ्थ है, जब पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, पूरा कोर्स जब कंप्लीट हो जाएगा आपका, तो आपको रिवीजन करनी है उस पूरे कोर्स की दो से तीन time. Revision is must, practice makes a man perfect. Okay, then next is कि जब हमारा पूरा कोर्स हो जाएगा कंप्लीट, उसके बाद जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो जाएंगे, मैंने मेरे डिज़ाइन किए हुए क्वेश्चन भी आप लोगों के साथ में शेयर किए, आपके वो भी क्रैक हो गए। उसके बाद आपको क्या करना है, कोई भी बुक आप मार्केट से जिसमें कि प्रीवियस टेन ईयर क्वेश्चंस हों, HTET के, स्क्रीनिंग एग्जाम के, कॉमर्स के, PGT के, आप परचेज करें, उन क्वेश्चंस को डेली लगाएं, ठीक है, एक पेपर डेली आप अपना अटेम्प्ट करें और ये देखें कि आप कितना स्कोर करते हैं। जहाँ पर आपकी वीकनेस है वहाँ उनको आप दूर करें, ठीक है। कोई डाउट आता है तो मुझसे पूछिए, ठीक है। उसके बाद थर्ड चीज़ कि किसी भी एग्ज़ाम के लिए, यहाँ पर तो आपके पास टाइम है काफ़ी, ठीक है, कोर्स की वैलिडिटी भी है, बट मैं मानती हूँ किसी भी एग्ज़ाम के लिए आपको Three month more than enough होते हैं, क्योंकि मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस है वो ये है कि मैंने जो एच पी एस सी का एग्ज़ाम है, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए होता है, स्क्रीनिंग का हाईएस्ट एग्ज़ाम है, वो मैंने फिफ्टीन डेज़ में निकाला है, ठीक है। और उसी कंटेंट को मैं आपके साथ में शेयर करूँगी, आपको कराऊँगी, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको तीन महीनों में कोई भी सब्जेक्ट आप इजीली क्या कर सकते हो, एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, ठीक है। Best of luck from my side. Second चीज़, अपने कंसिस्टेंसी को मेंटेन करना है, अपना जो टाइम है उसको वेस्ट नहीं होने देना, ठीक है। स्टार्टिंग में ऐसा ना हो कि जोश आपका हाई हो और बीच में फिर आप क्या हो जाओ, लो हो जाओ, तो कंसिस्टेंसी आपकी होनी चाहिए, ओके। सो ठीक है, बीच बीच में ये मोटिवेशन लेक्चर हम लेते रहेंगे। कोई डाउट आता है आपका तो वो भी आप शेयर कर देना, सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, पूरा सॉल्व करेंगे। फिर उसके बाद हम अपना सिलेबस अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट यूनिट से। बस तो आपने देख ही लिया है। उसके बाद फर्स्ट यूनिट से हम स्टार्ट करते हैं जो कि आपकी बिजनेस एनवायरनमेंट की। आज हम टॉपिक करेंगे बिजनेस एनवायरनमेंट का meaning, classification, macro and micro environment, types of industry और पोर्टर वैल्यू चेन। पूरा पोर्शन जब आपका हो जाता है उसके बाद हम डेली जो भी आपको क्लास ली जाती है डेली उसकी रिवीजन करेंगे लास्ट में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को और उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट है और कहाँ-कहाँ से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं ये भी डिस्कस करेंगे। सो देखिए, बिजनेस एनवायरनमेंट का जो मीनिंग है वो क्या है? जो एनवायरनमेंट है वो हमारा टू वर्ड से मिलकर बना है, that is business and environment, ठीक है। बिजनेस एनवायरनमेंट आपका, यहाँ पर आप बिजनेस भी ऐड कर लीजिए, ठीक है। बिजनेस एनवायरनमेंट दो वर्ड से मिलकर बना है, बिजनेस एंड एनवायरनमेंट। बिजनेस का मतलब क्या है? All economic activity in which a person busy, यानी एक बिजी स्टेट। तो किसी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में जब एक पर्सन बिजी होता है, लाइक वो कोई भी मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस कर रहा है, ठीक है, फार्मिंग का कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं बिजनेस। एनवायरनमेंट का मतलब condition in which you live, यानी जिन कंडीशंस में आप रहते हो उसको हम एनवायरनमेंट बोलते हैं। सो बिजनेस एनवायरनमेंट का मतलब क्या है? ऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी जो रन की जाती है एक पर्सन के द्वारा, ठीक है, उसमें मैन्युफैक्चरिंग भी है, फार्मिंग भी है, it's always more move around certain condition. तो कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी आपकी जो कि एक पर्सन के द्वारा रन की जाती है वो एक कुछ कंडीशंस के इर्द गिर्द रन की जाती है, उस कंडीशंस को हम बोलते हैं एनवायरनमेंट। हम पढ़ते थे ना कि हमारे चारों ओर का वातावरण, तो बिजनेस के जो आसपास का एनवायरनमेंट है, ठीक है, उसी को ही हम बोलते हैं एनवायरनमेंट। और बिजनेस एनवायरनमेंट का मतलब क्या है?
कोई भी आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो कि एक स्पेसिफिक कंडीशंस में रन की जाती है, that's called business environment. Okay, तो देखिए क्लासिफिकेशन क्या है आपके बिजनेस एनवायरनमेंट की। बिजनेस एनवायरनमेंट की जो क्लासिफिकेशन है, बिजनेस एनवायरनमेंट की क्लासिफिकेशन है ब्रॉडली टू टाइप से, internal environment and external environment. Internal environment में आपका जनरल क्या आता है, पोर्टर की जो वैल्यू चेन है माइकल पोर्टर की, जिसमें टोटल नाइन एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, फाइव आपकी प्राइमरी एक्टिविटी है और फोर आपकी सेकेंडरी एक्टिविटी है। माइकल पोर्टर ने डिस्कस किया था इस कॉन्सेप्ट को, ठीक है, 1985 में अपनी बुक में, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की जो उसकी बुक थी, ठीक है, in which he first introduce the concept of the value chain. और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की बुक से आपको ये याद रखना है कि जो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की थ्योरी है वो भी किसने दी है, माइकल पोर्टर ने दी है, ठीक है। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मेनली मोस्ट इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार डायरेक्ट क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कि जो वैल्यू चेन है वो किसने दी है, तो माइकल ई पोर्टर ने या माइकल पोर्टर ने दी है, आपका आंसर होना चाहिए। सेकंड, टोटल कितनी एक्टिविटी वैल्यू चेन में होती हैं, तो टोटल नाइन एक्टिविटीज़ होती हैं, जिसमें फाइव प्राइमरी और फोर आपकी सेकेंडरी होती हैं, ठीक है। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट कि जो इन्फ्लुएंशियल हुआ था ये टर्म, वो कब हुआ, 1985 में, और किस बुक में, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की बुक में। तो देखिए इतने से कंटेंट में, इतने से कंटेंट में आपके दो से चार क्वेश्चन निकल के आए हैं। तो आपको बस अपनी जो आ, आपकी जो आईज़ हैं वो ये देखनी चाहिए कि कहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। कंटेंट करने से इम्पोर्टेंट होता है कि आपको ये पता हो कि क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं और क्वेश्चन कहाँ से बन सकते हैं, और ये चीज़ें मैं आपको साथ के साथ बताती रहूँगी। आपको जस्ट अपने नोट्स जब आप बना रहे हो तो उसको आपको रिकॉर्ड करना है, ओके। तो देखिए एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में मैक्रो और माइक्रो दो टाइप के एनवायरनमेंट होते हैं। मैक्रो एनवायरनमेंट आपका बेसिकली ब्रॉड टर्म है, ठीक है, और इसको हम जनरल एनवायरनमेंट भी बोलते हैं। यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि जनरल एनवायरनमेंट किसको बोलते हैं, मैक्रो को या माइक्रो को, तो आपका आंसर होगा मैक्रो को, ठीक है। तो मैक्रो एनवायरनमेंट को हम क्या बोलते हैं, जनरल एनवायरनमेंट। उसके बाद माइक्रो एनवायरनमेंट। माइक्रो एनवायरनमेंट का मतलब क्या है, जिसका एरिया मैक्रो से स्मॉल होता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्स में क्वेश्चन आया हुआ है कि टास्क एनवायरनमेंट कौन सा होता है, तो माइक्रो एनवायरनमेंट को हम टास्क और ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट बोलते हैं। क्लियर बात। अब यहाँ पर आपको सिर्फ इतना ये देखना है कि मैक्रो मैक्रो, ठीक है, और माइक्रो दोनों एनवायरनमेंट है, ठीक है। मैक्रो एनवायरनमेंट में क्या आता है और माइक्रो में क्या आता है? तो देखिए मैक्रो एनवायरनमेंट में जितने भी आपके एनवायरनमेंट के टाइप्स हैं, लाइक इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, ठीक है। इकोनॉमिक एनवायरनमेंट वो होता है जिसमें इकोनॉमिक्स से रिलेटेड एक्टिविटीज़ को आप डिस्कस करते हो, ठीक है। लीगल एनवायरनमेंट जिसमें जो आपके जितने भी लॉज हैं जो बिजनेस के ऊपर इम्प्लीमेंट होते हैं, like companies act, GST act, जितने भी आपके लॉज हैं, ठीक है, वो सारे किस में आएंगे? लीगल एनवायरनमेंट में। फिर है आपका डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट। डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट में जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ आप लिख लीजिए इसको। डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट का मतलब क्या होता है? डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट का मतलब होता है जिसमें एक पर्सन की एज, एजुकेशन लेवल, ठीक है, इकोनॉमिक स्ट्रैटिफिकेशन होता है। इकोनॉमिक स्ट्रैटिफिकेशन का मतलब इकोनॉमिकली उसकी कितनी इनकम है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग स्टार्टअप बनाए जाते हैं, ग्रुप्स बनाए जाते हैं। उसके बाद है आपका सोशल एंड कल्चरल एनवायरनमेंट, यानी जितने भी ब्रॉड टर्म्स हैं एनवायरनमेंट हैं वो सभी इससे रिलेट करेंगे। और लास्ट वन है आपका इंटरनेशनल एनवायरनमेंट। इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में आपका डब्ल्यू टी ओ, I am F, जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, सार्क, उनसे रिलेटेड क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, ठीक है। डब्ल्यू टी ओ की जो टर्म है वो आपके बिजनेस को कितना अफेक्ट डाल रही है, I am F में कुछ चेंजेस हुए हैं, कोटा इंक्रीज हुआ है मान लीजिए इंडिया का, तो आपके ऊपर उसका क्या इफेक्ट पड़ा है आपके बिजनेस के ऊपर। तो ये होते हैं मैक्रो एनवायरनमेंट, ठीक है। सोशल और कल्चरल एनवायरनमेंट होता है जिस एनवायरनमेंट में, जिस सोसाइटी में, जिस कल्चर में आप क्या कर रहे हो, रह रहे हो, वो आपको कितना अफेक्ट डाल रहा है। फिर है माइक्रो एनवायरनमेंट। माइक्रो एनवायरनमेंट को most important, again I said, task environment किसको बोलते हैं, ये क्वेश्चन आया हुआ है। और आपका जो कॉम्पिटिटर्स हैं, ठीक है, जो सप्लायर है आपका, जो पब्लिक है, पब्लिक में दो चीज़ें हैं, पब्लिक में आपकी जो मीडिया है वो भी आता है, और पब्लिक में आपकी जो आम पब्लिक है यानी कि जिसमें कस्टमर वगैरह हैं वो भी आते हैं, ठीक है, जो आपके गुड्स को प्रमोट करते हैं। लोकल पब्लिक जहाँ पर आपकी इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश है वो भी पब्लिक में आती हैं, जैसे कि एनवायरनमेंट पोल्यूशन है, ठीक है, ये आपके किससे रिलेट करता है, पब्लिक से, यानी कि जो लोकल पब्लिक है उसको अफेक्ट डालता है। तो सप्लायर, कॉम्पिटिटर, कस्टमर और पब्लिक, ठीक है, ये किस में आते हैं आपके माइक्रो एनवायरनमेंट में। इसको मैं विद डायग्राम क्यों करा रही हूँ, इंटरमीडियरीज जितनी भी हैं, क्योंकि इसमें होलसेलर और रिटेलर ये सब कुछ है, इसको मैं विद डायग्राम इसलिए करा रही हूँ क्योंकि जो इम्पोर्टेंट चीज़ है टास्क, ऑपरेटिंग, ये मैंने अर्लियर लिख दी है, आप यहाँ से देख लीजिए, आपको स्क्रीन पे शो हो रही है। और जो डिफरेंस है मैक्रो और माइक्रो का, वो आप जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ वैसे वैसे नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ये सिर्फ आपके समझने के लिए है, यहाँ से क्वेश्चंस नहीं आते, इसीलिए मैंने इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया, ठीक है। तो आप टेंशन मत लीजिए। देखो माइक्रो में आपका जो ब्रॉड टर्म है, जितने भी एनवायरनमेंट्स हैं वो आएंगे, और माइक्रो में micro is a small term then macro, और इसमें आपका कॉम्पिटिटर, सप्लायर, खाली इनके नाम आप याद रख लीजिए, ठीक है। जो आपके पब्लिक है, इंटरमीडियरीज हैं, वो सभी किस में आएंगी, माइक्रो में। ओके, देखिए नेक्स्ट है आपका, अब जो पोर्टर की वैल्यू चेन मैंने डिस्कस की थी उस वैल्यू चेन को हम डिटेल से करते हैं, क्योंकि ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। इंटरनल एनवायरनमेंट में पोर्टर वैल्यू चेन का टॉपिक हमने किया था, और पोर्टर वैल्यू चेन में आप ये याद रख लीजिए, पहली बात टोटल कितनी एक्टिविटी होती है। अगेन I said जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप उसको नोट डाउन करें। टोटल नाइन एक्टिविटीज़ होती हैं, प्राइमरी आपकी फाइव है, सपोर्टिव आपकी फोर एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है। अब इन एक्टिविटीज़ के नाम, क्योंकि एग्जाम में क्या होता है, प्राइमरी जो एक्टिविटीज़ हैं वो देकर पूछेगा, ठीक है, कि operation is a primary activity, secondary activity, both, none of this, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, प्राइमरी एक्टिविटीज़, ठीक है। तो देखिए ये जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ से डेवलप हुई है, माइकल ई पोर्टर ने की है, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की जो बुक है उसमें की है, ये आपको पता है। उसके बाद क्या है कि इसमें एक्टिविटीज़ फाइव में इनबाउंड लॉजिस्टिक्स क्या होता है, पहली बात लॉजिस्टिक्स क्या होता है। अब देखिए दो वर्ड हैं, एक है आपकी सप्लाई चेन, एक है आपकी लॉजिस्टिक्स। अब सप्लाई चेन और लॉजिस्टिक्स दोनों ही आपकी रिलेटेड टर्म्स हैं। कैसे रिलेटेड है ये? मतलब होता है गुड्स मैन्युफैक्चर से, गुड्स मैन्युफैक्चर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर से कंज्यूमर, ये सप्लाई चेन है, ठीक है। अब इस सप्लाई चेन को कवर करने में जो चीज़ें हेल्प करती हैं वो किस में आती हैं, लॉजिस्टिक्स में। वहीं लॉजिस्टिक्स टू टाइप्स का आपका होता है, ठीक है। एक है आपका इनबाउंड लॉजिस्टिक्स और एक है आपका आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स। जब आप रॉ मटेरियल परचेज करते हो, ठीक है, जब आप रॉ मटेरियल परचेज करते हो तो रॉ मटेरियल वगैरह को हैंडल करना, ठीक है, वेयर हाउस में स्टोर करना, डिलीवरी लेना, ये किस में आएंगे, इनबाउंड में। उसके बाद ऑपरेशन यानी कि रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स बनाना आप स्टार्ट कर देते हो, पैकेजिंग वगैरह। आउटबाउंड जब आपका प्रोडक्ट बन के तैयार हो जाता है, अब उस प्रोडक्ट को वेयर हाउसेज में स्टोर करना, ऑर्डर प्रोसेसिंग करना, डिलीवरी करना, ये सभी आपके किसका पार्ट है, ये सभी आपका पार्ट है आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स का।
फिर जब आपका प्रोडक्ट बन के तैयार है, ऑर्डर प्रोसेसिंग की एक्टिविटीज़ हो जाती है, देन आप प्राइसिंग, प्रमोशन, मार्केटिंग की जितनी भी चीज़ें हैं इम्प्लीमेंट करते हो, कम्युनिकेशन, ठीक है, और आप मार्केटिंग और सेल्स पे फोकस करते हो। Last but not the least in primary activities, not in value chain, primary activities में है सर्विसेज। सर्विसेज में आप क्या करते हो, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, ऑपरेशंस, यानी कि इनबाउंड में तो रॉ मटेरियल वगैरह है वो हैंडल किया, ऑपरेशंस में आपने उसको फिनिश गुड्स में बदला, आउटबाउंड में आपने क्या किया, जो फिनिश गुड्स था उसको डिलीवरी वगैरह वेयर हाउसेज में ट्रांसपोर्टेशन स्टोर किया, transportation, delivery, order processing, inventory management के लॉजिस्टिक्स के पार्ट्स हैं, ठीक है, इन्हीं को ही हम लॉजिस्टिक्स बोलते हैं। फिर आपने मार्केटिंग और सेल्स की, उसके बाद after sale services. After sale services में क्या है, अब डिलीवरी, ठीक है, इंस्टॉलेशन, रिपेयर, जो आप प्रोडक्ट को सेल करने के बाद सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो किस में आएगी, आपकी सर्विसेज में। तो ये थी आपकी प्राइमरी एक्टिविटीज़ फाइव। उसके बाद है सपोर्टिंग, जो इनको सपोर्ट कर रही है। तो सपोर्टिंग एक्टिविटीज़ आपकी टोटल कितनी है, चार है, ठीक है। फर्स्ट है प्रोक्योरमेंट। प्रोक्योरमेंट का मतलब है जब आप रॉ मटेरियल को प्राप्त कर रहे हो, प्रोक्योर कर रहे हो। उसके बाद जो प्रोडक्ट आपका बनता है प्लांट वगैरह में, प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग में, डिज़ाइनिंग में, पैकेजिंग में कुछ टेक्नोलॉजी आपको चाहिए होती है जो सपोर्ट करती हैं आपकी प्राइमरीज एक्टिविटीज़ को, उनको हम बोलते हैं सपोर्टिंग एक्टिविटीज़। तो वो किस में आएगा, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में। देन जो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, एचआर, यानी ह्यूमन रिसोर्स हमारे ऑर्गेनाइजेशन के। तो उनका recruitment, selection, performance appraisal, training programme किस में आएंगे, एचआरएम में। And last firm infrastructure. Infrastructure का मतलब फर्म का जो मैनेजमेंट है, फाइनेंस है, लीगल प्लानिंग है, वो किस में आएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर में। तो टोटल आपकी चार सपोर्टिंग एक्टिविटीज़ है, ठीक है, पांच आपकी प्राइमरी है, किसने दी थी, माइकल पोर्टर ने, और नाइन एक्टिविटीज़ टोटल हो गई। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए एनवायरनमेंट जो है आपका, जो चीज़ें मैंने मैक्रो और माइक्रो में आपके साथ में डिस्कस की थी, ठीक है, वही चीज़ें मैंने आपको एक ग्राफ के रूप में, एक डायग्राम के रूप में भी शो की हैं। तो देखिए यहाँ पर एक है आपका इंटरनल एनवायरनमेंट, ठीक है, एक तो है आपका इंटरनल एनवायरनमेंट जिसमें हमने पोर्टर की वैल्यू चेन है वो डिस्कस कर ली अच्छे से। पांच एक्टिविटी यहाँ है, चार एक्टिविटी यहाँ है। इन पांच में inbound logistics, operation, outbound logistics, marketing and sale और सर्विसेज हैं। सपोर्टिंग में प्रोक्योरमेंट, टेक्नोलॉजी, एचआरएम और इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। अब है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, मैक्रो और माइक्रो, यहाँ से आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है।
जितने भी ब्रॉड एनवायरनमेंट है वो यहाँ पर आ गए, और माइक्रो में जितने भी स्मॉल एनवायरनमेंट है, यानी कि जो स्मॉल चीज़ें, सॉरी स्मॉल एनवायरनमेंट नहीं, स्मॉल चीज़ें हैं, जैसे जिनका एरिया स्मॉल है वो माइक्रो में, जैसे कस्टमर जो आपके बिजनेस पे इफेक्ट डालते हैं। एनवायरनमेंट क्या है जो आपके बिजनेस को प्रभावित कर रहा है, सप्लायर्स, पब्लिक, कॉम्पिटिटर्स, इंटरमीडियरीज। तो इसको most important again task environment बोलते हैं, क्वेश्चन आया हुआ है। जनरल एनवायरनमेंट मैक्रो एनवायरनमेंट को बोलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़। इसके साथ में एक क्वेश्चन आपका इंडस्ट्री के टाइप से आता है, और कॉमर्स के बच्चे हो तो देखो कॉमर्स की डेफिनेशन तो आपको पता होनी चाहिए। मैंने बहुत बार देखा है कि बहुत सारे बच्चों को कॉमर्स की एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं पता होती। तो देखिए यहाँ पर आपका जो इंडस्ट्री है, ठीक है, बिजनेस एक्टिविटीज़ है, वो कितने टाइप से कितने पार्ट्स में डिवाइड है, टू पार्ट्स में। One is industry, second is commerce. Industry में इन्वॉल्व है आपका प्रोडक्शन और process of goods and services. जब आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो, प्रोसेस करते हो, ये आपका किससे रिलेट करता है, इंडस्ट्री से। कॉमर्स आपकी वो सारी चीज़ें इंक्लूड करती है जिसमें आप गुड्स को ट्रांसफ़र कर रहे हो, एक्सचेंज कर रहे हो, फैसिलिटेट जिसको हम बोलते हैं ऑक्सिलरी सर्विसेज, यानी सहायक सेवाएं आप दे रहे हो किसको, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स को, वो किसका काम है, कॉमर्स का। तो commerce is a broad term. Commerce क्या है, एक ब्रॉड टर्म है, ठीक है। Commerce is a broad term जिसमें आपका मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, जिसमें आपका मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ को फैसिलिटेट करना, उसके साथ में सेल, ट्रांसफ़र, एक्सचेंज करना गुड्स एंड सर्विसेज को भी इन्वॉल्व है, और ये रिमूव करता है जितने भी ऑब्स्टेकल्स आते हैं और फैसिलिटेट करता है आपकी इंडस्ट्रीज़ को, आपके बिजनेस को। क्लियर? अब बहुत बार क्वेश्चन आते हैं इंडस्ट्री के टाइप से। तो देखिए इंडस्ट्री के टाइप्स को हम टोटल इस चार्ट के थ्रू कर सकते हैं। फर्स्ट है on the basis of source of raw material. Raw material के बेस पर आपकी दो टाइप के इंडस्ट्रीज होती हैं, एक है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री, एक है mineral based industries. Agro based industries क्या होती हैं, जो एग्रीकल्चर से, नाम से ही है, as its name suggest, commerce में क्या चीज़ें हैं, जितनी भी आप इंपॉर्टेंट टर्म्स करोगे वो नेम से ही आपको आइडिया हो जाएगा। जैसे कि प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी, जो सेकेंडरी एक्टिविटी जो प्राइमरी को सपोर्ट करती हैं। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ में जो एग्रीकल्चर को क्या करती हैं, जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ हैं वो किस में आएंगी, एग्रो बेस्ड में, ठीक है, जिसमें आपका कल्टीवेट करना, ठीक है, फार्मिंग हो गया, ठीक है, फ्रूट्स वगैरह, वेजिटेबल्स आपको मिल रही हैं, ये टाइप की। मिनरल बेस्ड जिसमें आप मिनरल्स निकाल रहे हो, ठीक है। फिर है on the basis of capital investment. Capital investment के बेस पर दो टाइप की इंडस्ट्रीज हैं आपकी। एक है लार्ज स्केल जिसमें लार्ज अमाउंट में आपको कैपिटल इन्वेस्ट करनी पड़ती है। सेकंड है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जिसमें स्मॉल स्केल में आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। फिर है आपका on the basis of ownership. Ownership के बेस पर तीन चार टाइप की होती हैं। एक है पब्लिक सेक्टर जिसमें ऑनरशिप गवर्नमेंट के पास में होती है। फिर है प्राइवेट सेक्टर जिसमें ऑनरशिप प्राइवेट पीपल्स के हाथ में होती है। थर्ड है जॉइंट सेक्टर और लास्ट है कोऑपरेटिव सेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, जो एक कॉमन सोसाइटीज़ की हेल्प के लिए बनाया जाता है, उसको बोलते हैं कोऑपरेटिव सेक्टर, जिसमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वगैरह होती हैं। फिर है आपका on the basis of bulk and weight of raw material and finish goods. Weight of raw material और फिनिश गुड्स के बेस पर, बल्क के बेस पर दो टाइप की आपकी इंडस्ट्रीज होती हैं। एक है हैवी इंडस्ट्री, सेकंड है लाइट इंडस्ट्री। हैवी इंडस्ट्री में आपकी जो मटेरियल्स वगैरह है वो हैवी होता है, जैसे मशीनरीज वगैरह, प्लांट्स वगैरह। लाइट इंडस्ट्री में आपका जो मटेरियल है वो लाइट नेचर का होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री की डेफिनेशन यहाँ पर गिवन है, आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। Agro based industry would mean any activity involve in cultivation under control condition of agricultural horticultural crops, ठीक है, जिसमें क्रॉप्स आ गया यानी कि वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, जितने भी आपके हार्वेस्टिंग, कल्टीवेशन, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है वो किसमें आएगा, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज में। नेक्स्ट है आपका इंडस्ट्री का चार्ट, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो यहाँ पर प्राइमरी में क्या होता है, देखो मैं बताती हूँ, आप साथ साथ नोट डाउन करें। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। आपको पता है टर्शरी सेक्टर को हम क्या बोलते हैं, सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं। और जो मेनली हमारा जो मेन सोर्स है इनकम का वो कहाँ से आता है, इन तीनों सेक्टर में से मोस्ट ऑफ द पार्ट हमारा टर्शरी सेक्टर, जिसमें कि जितनी भी सर्विसेज हैं वो इंक्लूड की जाती हैं, यहाँ से राइज होता है। तो प्राइमरी में एक्सट्रैक्टिव और जेनेटिक दो टाइप की इंडस्ट्रीज होती हैं। एक्सट्रैक्टिव में क्या होता है आपका, एक्सट्रैक्टिव का मतलब होता है कि आप नेचुरल रिसोर्स वगैरह को क्या कर रहे हो, आप प्रोडक्ट्स को नेचुरल सोर्स से लाइक एयर, वाटर, अर्थ, जैसे कि फिश फ्रॉम द रिवर आप निकाल रहे हो, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक्सट्रैक्टिव, जिसमें आप नेचुरल सोर्स से प्रोडक्ट को निकाल रहे हो। जेनेटिक में क्या है आपका, जेनेटिक में आपका होता है जिसमें आप क्या कर रहे हो, ब्रीडिंग कर रहे हो प्लांट्स और एनिमल्स की, प्लांट्स और एनिमल्स की ब्रीडिंग कर रहे हो, ठीक है, लाइक कैटल ब्रीडिंग, ठीक है, मछली पालन, ये किस में है आपका, जेनेटिक में। अब एक बात याद रखना, नेचुरल सोर्स से कुछ भी निकाल रहे हो एक्सट्रैक्टिव में है। प्लांट और एनिमल से आप क्या कर रहे हो, ब्रीडिंग वगैरह कर रहे हो, ठीक है, रिप्रोडक्शन एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वो किसमें आएगा आपका, जेनेटिक में। प्लांट्स को हम साइंस की लैंग्वेज में बोलते हैं फ्लोरा और एनिमल को हम बोलते हैं फोना, ठीक है। फिर है सेकेंडरी। सेकेंडरी में आपका मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन। अब मैन्युफैक्चरिंग में आपकी चार है, analytical, systematic, processing and assembling. Analytical का मतलब क्या है, वो इंडस्ट्रीज, नाम देखो एनालिसिस, विश्लेषण, जहाँ पर आपकी एक पूरी ब्रॉड टर्म है, ब्रॉड चीज़ है, उसमें से आप पार्ट्स में क्या कर रहे हो, फिनिश गुड्स निकाल रहे हो। यानी कि जैसे कि आप एक चीज़ के बहुत सारे पार्ट्स करते हो तो उसको बोलते हैं हम एनालिसिस करना। सेम एनालिटिकल इंडस्ट्रीज़ में क्या होता है आपका, जैसे कि आपका क्रूड ऑयल है, कच्चा तेल है, ठीक है, उसमें से आप क्या-क्या बना रहे हो, आप उसमें से डीजल भी बना रहे हो, पेट्रोल भी बना रहे हो, ठीक है, उसमें से आप केरोसिन बना रहे हो। ये किसका एग्जाम्पल है, एनालिटिकल का। सिस, अ, सिस, सिंथेटिकल का जो सिंथेसिस का मतलब होता है एनालिटिकल का जस्ट अपोजिट। इसमें आप क्या कर रहे हो, जितने भी आपके पार्ट्स में चीज़ें हैं उन सबको आप क्या कर रहे हो, कंबाइन करके एक बना रहे हो, ठीक है। एनालिटिकल तो आपका क्या होता है, जनरल टू पर्टिकल, पर्टिकुलर, यानी कि पार्ट्स में जाता है, होल टू पार्ट्स। सिंथेटिकल आपका होता है पार्ट्स टू होल, सिंथेटिकल्स आपका होता है पार्ट्स टू होल, ठीक है। तो इसमें आप क्या कर रहे हो, जितनी भी आपकी केमिकल्स वगैरह हैं उनको कंबाइन करके आप एक प्रोडक्ट है वो बना रहे हो। मेनली इसका एग्जांपल है आपकी सीमेंट कंट्री, जिसमें बहुत सारे रॉ मटेरियल्स हैं, raw material one, raw material two, raw material three, और इनको कंबाइन करके आप एक फिनिश गुड्स बना रहे हो। ये किसका एग्जाम्पल है, सिंथेटिकल का। ओके, नेक्स्ट देखिए प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग का मतलब क्या है, जब आप प्रोसेस कर रहे हो ना किसी भी चीज़ की, जिसमें आप क्या कर रहे हो, प्रोसेस कर रहे हो। प्रोसेस में लाइक जैसे शुगर इंडस्ट्रीज़ है, पेपर इंडस्ट्री है, जिसमें आप क्या करते हो, प्रोसेस करते जाते हो अलग-अलग आइटम से, एक प्रोसेस से प्रोसेस वन से प्रोसेस टू में, प्रोसेस टू से प्रोसेस थ्री में, ठीक है। उस इंडस्ट्रीज़ को हम बोलते हैं प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। उनको हम क्या बोलते हैं, प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। असेंबलिंग में क्या होता है आपका, जिसमें आप जितने भी पार्ट्स हैं उनको असेंबल कर रहे हो। जैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर है आपका, टीवी है, कार है, फ्रिज है, इसमें आप पार्ट्स को क्या कर रहे हो, असेंबल कर रहे हो, ये आपका असेंबलिंग इंडस्ट्रीज है। कंस्ट्रक्शन जो इंडस्ट्रीज हैं आपकी, जिसमें आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हो कुछ, जैसे रोड मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है, जिसमें आप डैम बना रहे हो, रिवर बना रहे हो, ये सारी चीज़ें क्या है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का पार्ट है। टर्शरी में जितनी भी सर्विसेज हैं लाइक ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, ठीक है, लाइक आपको वेयर हाउसिंग वगैरह की जो सर्विसेज, फाइनेंशियल सर्विसेज गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करवाती है, ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज, कम्युनिकेशन सर्विसेज, बैंकिंग, ठीक है, फाइनेंशियल सर्विसेज, ये किसका पार्ट है, टर्शरी सेक्टर का, और इसको हम सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन देखिए, ये तो थी कॉन्सेप्ट, मैंने बताया था ना कि हर एक कॉन्सेप्ट के साथ में हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। यहाँ से क्वेश्चन देखिए कहाँ से आते हैं, जैसे कि आपसे पूछा जाएगा extractive industry is the part of primary, secondary, tertiary, your answer is primary industry. फिर सेकंड आपसे पूछा जाएगा सिंथेटिकल इंडस्ट्रीज, ठीक है, is a part of synthesis होता है ना, यानी कि जब आप क्या करते हो, जब आप अलग अलग जो आपके रॉ मटेरियल्स हैं उनको आप क्या कर देते हो, टोटल को यहाँ पर जितने भी आपके रॉ मटेरियल्स हैं उनको आप कंबाइन करते हो, ठीक है, तो वो आपका किसका पार्ट है, सिंथेसिस का। जबकि एनालिटिकल इससे अपोजिट है, होल टू पार्ट है, ये क्या है, पार्ट टू होल है, ठीक है। तो ये पूछा जाएगा तो आपने बोलना है सेकेंडरी, और सेकेंडरी में किसका, मैन्युफैक्चरिंग का। इस टाइप से क्वेश्चन है यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर हम जितने भी इंडस्ट्रीज़ हैं, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ हैं, ये आपकी रिवीजन के लिए एक शीट है वो बनाई गई है। इसको हम तीन पार्ट्स में कर लेते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। आप साथ साथ देखिए अपने घर पर आप देख रहे हैं वीडियो, आप रिवाइज करेंगे साथ साथ। प्राइमरी में दो होती हैं आपकी, एक्सट्रैक्टिव एंड जेनेटिक। सेकेंडरी में मेनली दो, मैन्युफैक्चरिंग और उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग के बाद बोलो बोलो मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन। टर्शरी में जितना भी सर्विस सेक्टर है वो आएगा। मैन्युफैक्चरिंग में आपकी टोटल चार है, ठीक है, तो ये आपकी क्या हो गई, इंडस्ट्रीज की रिवीजन हो गई, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इंडस्ट्रीज जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको मैंने इस चार्ट के थ्रू दिखाया है और उनका एग्जाम्पल भी दिया है। जैसे एनालिसिस जो इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें हम क्या करते हैं, एनालिटिकल में सेपरेट करते हैं डिफरेंट एलिमेंट्स को। मैंने बोला था ना आपको कि आप क्या करोगे इसमें, इसमें आप चलोगे होल टू, इसमें आप चलोगे whole to, whole to part, ठीक है। तो इसमें आप सेपरेट करोगे चीज़ों को, ठीक है। ये एक पूरी चीज़ थी, इसको आपने सेपरेट कर दिया। ये आपकी एनालिटिकल है, ऑयल रिफाइनरी होगी इसमें, ठीक है। हमने पेट्रोल का एग्जाम्पल लिया था। सिंथेटिकल में आप क्या कर रहे हो, यहाँ से इसका बिल्कुल जस्ट अपोजिट, पार्ट्स में चीज़ें हैं उनको कलेक्ट कर रहे हो। सीमेंट इंडस्ट्री हो गई, फिर शुगर और पेपर आपकी प्रोसेसिंग है, और असेंबलिंग में जैसे कार हो गई। क्लियर, ठीक है। ये आपका इसका चार्ट था। उसके बाद नेक्स्ट है आपका रिवीजन, मैंने बोला था कितना भी टॉपिक हम करेंगे उसका हम लास्ट में रिवीजन करेंगे और रिवीजन इंपॉर्टेंट है, तो लास्ट फाइव मिनट्स रिवीजन के लिए। रिवीजन में हम करते हैं स्टार्ट, हमने जहाँ से किया था बिजनेस एनवायरनमेंट का मीनिंग। तो बिजनेस एनवायरनमेंट का मीनिंग क्या है? बिजनेस एनवायरनमेंट दो वर्ड से मिलकर बना है, ठीक है। उसके बाद बिजनेस और एनवायरनमेंट, बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, एनवायरनमेंट कंडीशंस जिसमें वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं, ठीक है। फिर इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका मैक्रो को हम जनरल बोलते हैं और माइक्रो को हम टास्क और ऑपरेशन एनवायरनमेंट बोलते हैं, ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट। और वहीं पर इंटरनल जो एनवायरनमेंट है आपका, उसमें Porter value chain most important, total activities साथ साथ बोलोगे nine, five primary, four secondary. Primary में inbound, operation, outbound, marketing, sales और सर्विसेज, और फोर में infrastructure, procurement, HRM, technology. Okay, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं बहुत बार। फिर उसके बाद हमने किया टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज़ का, और इंडस्ट्रीज़ का अभी हमने रिवाइज किया ही है, तीन टाइप की इंडस्ट्रीज़ होती हैं। तो ये था आज का टॉपिक, ठीक है। आई होप आप सबको समझ में आया होगा, ठीक है। इस टॉपिक के नोट्स बना लीजिए, अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। ओके, हम अब नेक्स्ट टॉपिक को करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.